जो भी सदन के अंदर हुआ बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है, बहुत निंदनीय है। ये अखिलेश का फ्रस्ट्रेशन है।
कुर्सियों और मेज पे खड़े होकर पक्ष ने गोले बना बना के निशाना ताना राज्यपाल के ऊपर, ये साफ दिखाता है कि किस प्रकार का इनकी मानसिकता है।
17वीं विधानसभा सत्र के पहले दिन ही विपक्ष ने वही किया जो अब तक यूपी का विपक्ष करता आया है। विधानसभा के भीतर जैसे ही राज्यपाल का अभिभाषण शुरू हुआ, समाजवादी और congress विधायक वेल में उतर गए और 2 मिनट में ही सदन को सब्जी मंडी बना दिया। नौबत यहां तक आ गई कि बेचारे मार्शल राज्यपाल के आगे फाइलें लेकर खड़े हो गए कि राज्यपाल पर फेंके जा रहे कागज के गोले उनके मुंह पर ना लगें। माहौल ऐसा था कि सदन कुछ देर के लिए बैडमिंटन कोर्ट में तब्दील हो गया।
विरोध नहीं हो रहा था, सदस्य अपनी बात कह रहे थे।
कागज के गोले तो उछाले गए,
हम नहीं देखे, हम तो अपनी सीट पर थे,
samajwadi party के लोग उसमें शामिल थे।
हम तो नहीं देखे, आप देखे होंगे।
जो samajwadi party कल तक विपक्षियों के आगे ज्ञान बघारती थी कि सदन चलने देना चाहिए, उस samajwadi party के विधायक राजू यादव सदन में राज्यपाल के अभिभाषण के दौरान सीटी बजाते रहे और बताते रहे कि समाजवाद अलग है और samajwadi party अलग। जो जैसे अभद्रता कर सकता था उसने वो तरीका अपनाया। क्या असंतुष्ट होने पर ये अपने घर में टेबल पर चढ़ जाते होंगे? राज्यपाल को कागज के गोले मारकर क्या मिला? सीटी बजाकर कौन सी सरकार गिरा दी?
2 महीने के योगी सरकार में हर मुद्दे पर ये सरकार फेल रही है, जहां कानून व्यवस्था की धज्जी उड़ाई गई।
खैर, hangama से पहले राज्यपाल राम नाईक का नए प्रोटोकॉल के तहत स्वागत हुआ। पहले राजभवन में गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया, फिर विधान भवन में मुख्यमंत्री, विधान परिषद के सभापति और विधानसभा अध्यक्ष ने राज्यपाल का स्वागत किया। ये प्रोटोकॉल पिछली सरकार में ही लागू होना था, लेकिन विधानसभा अध्यक्ष माता प्रसाद पांडे ने इसकी इजाजत नहीं दी थी। नई सरकार के नए सत्र के पहले दिन झांसी से bjp विधायक जवाहरलाल राजपूत बैलगाड़ी से विधानसभा पहुंचे। ऐसा नहीं है कि इनके पास कोई साधन नहीं था, लेकिन बैलगाड़ी से आए थे, इसके पीछे इनकी अपनी मंशा थी। सोशल मीडिया और नेटवर्किंग के जमाने में छपास और दिखास भी कोई चीज होती है।
बैलगाड़ी चूँकि किसानों की जो पृष्ठभूमि से अपन आते हैं और किसानों की जो साधन था, अपने पास कोई फॉर्चून या और अन्य गाड़ियां नहीं हैं, अपन तो गरीब बुंदेलखंड के इलाके के रहने वाले।
विपक्ष का काम कम से कम ये बिल्कुल नहीं होता। यूपी के विपक्ष ने हंगामे के इस तरीके को आदत बना लिया है। राज्यपाल पर यही कागज का गोला अगर कोई आम आदमी मार देता तो पीढ़ियां जमानत कराती घूमती, लेकिन संवैधानिक पद पर बैठा हुआ राज्य का पहला आदमी सदन के भीतर मार खाने को मजबूर है। इसे चाहे लोकतंत्र की ताकत मान लीजिए, चाहे विपक्ष की बेशर्मी समझ लीजिए। Bureau report, National Voice.